माधिर रहीम इचका हमारा ठापिक है मट्टी के बर्तन एक्सला के मट्टी के बर्तन और प्लास्टर आफ पेरिस एक्सला आफ मट्टी के बर्तन और प्लास्टर आफ पेरिस के बहुत पशबूर है ये एक मख्सूस मट्टी होती है जिसमे से पत्तर वगेरा ना हो उस मट्टी से इसको बनाया जाता है मट्टी को पेहले चांपिया जाता है चकनी मट्टी इसके लिए ज्यादा सूटेबल है पेरे इसको गीला करके तैयार किया जाता है ताके इससे चीजे आसाम तरीके से बन सके लोग सालों से इस कारुबार से वाबस्ता है इसके मुखतनिफ तरीके होते हैं जिसके बाद इससे मुखतलिफ चीजे बनती है मसलन वील मितट सराही गुलदान जिस तरह बनाए जाते हैं इस वील मितट की जरीए बनते हैं यहां के कारिगर बहुत मेहनती हैं इनकी उनरमंदी और मेहनत की अजमत को देखते हुए मुखतलिफ स्कूल और कालिज उनको नवाइट करते हैं और वो इन कालिज में और यूनिवरस्टी और स्कूल में प्रिक्टिकली बढ़ाते हैं सुरग डिजाइन से बने हुए मट्टी के बरतन यहां हर किसम की दस्तियाब हैं इसमें लंगरी बेलन यह टेबल हैंगे क्या है मुखतरिफ इंटीक्स यह आपको इजिरी और असाम ट्रेट पे अवेलिबल हैं मेट्टी कुछ मीरपूर खासी भी मंगवाई जाती है क्योंकि उसकी मट्टी इस काम के दिए ज्यादा फीजिबल और सूटेबल है टेक्सला तारीख और असार कदीमा का मजमूह है तरवाई क्युआ है मत्हाई है यह यह झाल झाल